है दोस्तो मैं हूँ विजय वर्मा और मेक अंड क्रियेट में आपका एक बार स्वीड से स्वागत है इस वीडियो में हम सीखेंगे कि हम एक सॉफ्ट्वियर कैसे बनाते हैं तो दोस्तो हम सॉफ्ट्वियर कुछ ऐसा बनाएंगे कि जब हम उस पर डबल क्लिक करेंगे तो एक बाक्स अपन होगा और उसमें आपको लिखना है अब जो लिखेंगे वह हमारा कम्प्यूटर बोलेगा दोस्तो उसके लिए हमें चलना है अपने नोटपैड में चलिए मैं रन कमांड उपन करता हूँ विंडोज की प्लस आर की से उपन हो गया अब मैं टाइप करूँगा नोटपैड और इंटरप्रेस करूँगा यह देखिए दोस्तो यह हमारा नोटपैड उपन हो गया है और अब हमें क्या करना है कि हमें यहां पर एक कोड लिखना है सबसे पहले हमें यहां पर लिखना है डी आई एम डी और फिर मेड़ल एस एजी मैसेज कॉमा स्पीए के स्पीक अब मैं इंटर करके अब ही यहां से लिखना है स्पेस दीजिया अब हमें क्या करना है कि हमें ब्रैकेट्स देना है और उनके बीच में लिखना है अब हमें लिखना है इंटर टी एक्सट टेक्स्ट फिर यह बंद कर देना है फिर कॉमा देना है और फिर हमें ऐसा दोठो देना है और इनके बीच में लिखना है अब हमें इंटर प्रेस करना है और फिर से यहीं पर जाना है यहां पर जहां से अमने लिखना है इस्टार्ट किये था और लिखना है सेट स्पी एके स्पी इक्वाल्स प्रियेट अबजेक्ट कोश्ट स्पी स्पी बी ओ आई सी यह देखिए और कोश्ट बंद फिर यहां पर आना है और लिखना है s-p-e-a-k.s-p-e-a-k अब लिखना है m-e-w-s-a-g-e देखिए दोस्तो हमारा यह जो मैसेज है मतलब कोड है वो तयार हो गया है अब हमें इसे सेफ करना है तो आप पाइल पे जाएए सेफ एस पर क्लिक कर दीजिए और वैसे तो आप इसका कुछ भी नाम दे सकते हैं मैं इसका नाम दे देता हूँ स्पीए के स्पीक मैसे डिस्कटब पर सेफ करूँगा लेकिन हमें एक चीज और लिखना होगा अगर हम उसे नहीं लिखेंगे तो हमारा जो यह है वो वर्क नहीं करेगा तो आप स्पीक के बाद लिखिए डॉट और बी ए टी अब हमें ओके पर क्लिक करना है फाइल में जाना है स्पीक तो हमारा ठीक था लेकिन उसके बाद हमें डॉट भी भी एस लिखना था मैंने गलती से बैट का दिया था भी भी एस अब हमें सेफ पर क्लिक कर देना है यह सेफ हो जाएगा और दोस्तों यह देखिए कि यहाँ पर आ गया है जो हमने अभी बनाया था दोस्तों यह देखिए आप इसे सुनिएगा मैं इस पर डवल क्लिक करूँगा पहले देखिए यहां पर टेक्स्ट आ गया आपको जो लिखना है वो आप लिख दीजिए जो मैंने उसमें लिखा था वो इसने भी कहा है तो दोस्तो हमारा सॉफ्ट्वेर जो है वो तयार हो गया है इसी तरह आप ऐसा सॉफ्ट्वेर बना सकते हैं और अगर आपको इसमें कुछ प्रॉब्लम होगा तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा और मेरे अगले वीडियो के लिए सजेशन जरूर दीजिएगा कि मैं कैसा वीडियो बनाऊं तो दूस्तो थैंक यू बेरी मच और मिलते हैं किसी और वीडियो में मैं इसी क्लोज करता हूं थैंक्स फॉर वाचिंग और प्लीज मुझे लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और मुझे सपोर्ट कीजिएगा थैंक्स फॉर वाचिंग